Good morning my dear friends, welcome back to my channel. Friends, Sunday update winter garden आप लोग से शेयर करूंगी आज, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा फ्रेंड्स। वीडियो अगर अच्छी लगती है तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और फ्रेंड्स, आप लोग मेरा चैनल देखते हैं, मेरा वीडियो देखते हैं, लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। काफ़ी दिन हो गए मुझे और सब्सक्राइबर बिल्कुल भी नहीं बढ़ रहे हैं, बिल्कुल स्लो चल रहा है। और वीडियो तो मैं डेली डालने की कोशिश करती हूँ और डाल भी रही हूँ। तो चलिए अब गार्डन की शुरुआत करते हैं यहाँ से, जो मेरा बहुत ही खूबसूरत गार्डन है और इसको मैंने बहुत ही प्यार से सजाया है। यहाँ पर सारे मेरे इंडोर प्लांट भी है, आउटडोर प्लांट भी है और इस तरह के अभी फ्लावर्स खिल रहे हैं। ये टोकरी देखिए, टॉपियारी मैंने जो तैयार की थी उसकी अपडेट भी आप लोग को दिखा देती हूँ। टेंगल हार्ट देखिए काफ़ी अच्छे से अब ग्रो हो गई है, धीरे धीरे इसकी ग्रोथ दिख रही है। यहाँ पर देखिए, तो जब ये पूरी अच्छे से भर जाएगी तो काफ़ी खूबसूरत लगेगा। और बिल्कुल वेस्ट मटेरियल से मैंने बनाया है। तो जब भी हम कोई वेस्ट मटेरियल से सामान बनाते हैं, कोई भी चीज़ बनाते हैं डीआईवाई, तो उसमें बहुत ज़्यादा खुशी होती है। यहाँ सारे प्लांट रखे हुए हैं। कुछ पॉन्सेटिया के प्लांट मैंने अभी और भी कटिंग लगाए थे, उसकी भी अपडेट बहुत अच्छी है। यहाँ पर देखिए प्लांट बहुत ही अच्छा फ्लावरिंग कर रहा है इस समय।
पिंक टागर पिंक टागर।
और ये प्लांट ना फ्रेंड्स बहुत ही आसानी से लग जाता है। तो इस प्लांट को यदि आप नर्सरी से एक बार लेकर आते हैं तो सालों साल आपके गार्डन में बना रहेगा। और ख़ास तौर पे अब हमारे यहाँ जो है बारिश बिल्कुल ख़त्म हो गई है, तो बारिश के बाद जो है बहुत सारे काले पीले कीड़ों का अटैक बहुत ज़्यादा होने लगा है। मैंने दो तीन दिन पहले भी आप लोग से शेयर किया था और आज संडे है तो संडे के दिन कुछ टाइम गार्डन के लिए ज़्यादा ही मिल जाता है कभी-कभी। तो आज मैं जो दवाई अप्लाई करूँगी इंसेक्टिसाइड, वो भी आप लोग से शेयर करूँगी। और यहाँ पर का व्यू कुछ इस तरह से आता है। देखिए मेरे सारे, देखिए यहाँ पर एग्लोनिमा के प्लांट हैं। कुछ प्लांट मेरे दो प्लांट ख़राब हो गए, लिपस्टिक एग्लोनिमा जो कॉस्टली भी आता है। तो कभी-कभी ऐसा होता है फ्रेंड्स, किसी प्लांट की हम बहुत अच्छे से देखभाल करते हैं, उसके बाद भी वो प्लांट ख़राब हो जाता है। यहाँ देखिए सफलेरा कितना खूबसूरत लग रहा है, इसकी पत्तियाँ वेरीगेटेड पत्तियों वाला सफलेरा है, बहुत प्यारा लग रहा है। और यहाँ पर देखिए फिलोडेंड्रन की कटिंग मैंने लगाई थी, कितना खूबसूरत लग रहा है, गोल्डन कलर वाला है और ग्रीन वाला भी है, दोनों है मेरे पास। तो इस तरह का नज़ारा है मेरे गार्डन का और मुझे तो काफ़ी अच्छा लगता है। यहाँ पर एक सुकून सा फील होता है, आप लोग को कैसा लगता है ज़रूर बताइएगा। देखिए मेरे गार्डन में फिर से हिबिस्कस के फ्लावर खिले हैं और लगभग एक हफ्ता पहले और इसमें इसी तरह के फ्लावर्स आए थे, तो काफ़ी अच्छा लगता है। और ख़ास तौर पे मुझे वो प्लांट बहुत पसंद है जिसमें छोटे प्लांट में जल्दी फ्लावरिंग होती है, तो बहुत प्यारा लगता है। और ये कमाल मेरा सीवीड ग्रेनुअल का है फ्रेंड्स, सही बात अगर कहूँ तो वर्मी कंपोस्ट से भी काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलता है और सीवीड ग्रेनुअल से तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिला है मुझे। तो जितने भी हिबिस्कस के प्लांट है उसमें सीवीड ग्रेनुअल, बनाना पील्स का लिक्विड फर्टिलाइज़र भी आप दे सकते हैं। यूफोरबिया मिली बहुत दिनों से ये फ्लावरिंग कर रहा है, लेकिन अब ये लास्ट हो गया है।
तो सोच रही हूँ इनकी थोड़ी थोड़ी प्रूनिंग कर दूँगी और बहुत ही अच्छे फ्लावर्स आ रहे हैं इस समय। तो यहाँ पर देखिए सारे winter के प्लांट है, लेकिन winter प्लांट में मेरे अभी एक भी winter के जो प्लांट है वो अभी फ्लावरिंग पर नहीं आए हैं। ग्रोथ तो कुछ प्लांट की बहुत अच्छी हुई है, पिटूनिया की भी काफ़ी अच्छी हो गई है। और यहाँ पर देखिए एक मैंने कोलियस लगा दिया है जो ग्रो हो गई है, ये भिंडी हिबिस्कस। तो काफ़ी अच्छी देखिए यहाँ पर सारे पिटूनिया के प्लांट रखे हैं जिनकी ग्रोथ काफ़ी अच्छी हो गई है। तो सारे winter के जो प्लांट है और उनको भी फर्टिलाइज़र आपको देना चाहिए। ये बोगनविलिया है, बोगनविलिया बहुत अच्छे से फ्लावरिंग कर रहा है मेरे गार्डन में और ये सेकेंड बार इसमें फ्लावरिंग हो रही है। पहले बार की मैंने प्रूनिंग कर दी थी, उसके बाद इसमें फ्लावर आ रहे हैं। हिबिस्कस का देखिए ये रेड कलर कितना प्यारा कलर है, बहुत ही खूबसूरत है। ये पूना वैरायटी का हिबिस्कस है। और यहाँ पर देखिए नाग चंपा, नाग चंपा काफ़ी दिन से इस तरह की फ्लावरिंग हो रही है नाग चंपा में। और थोड़ी सी साइज़ इसकी जो जो है लंबाई जो है ज़्यादा हो जाती है तो ऊपर में फ्लावर खिलता है। बाकी यहाँ पर सारे प्लांट रखे हुए हैं जिसमें बहुत अच्छी फ्लावरिंग हो रही है। तो फ्रेंड्स इस समय हमें अपने winter के जो प्लांट हैं उनको भी फर्टिलाइज़र देना पड़ेगा। काफ़ी दिन हो गए लगाए सारे winter प्लांट को। तो जब आपका प्लांट फ्लावरिंग पर आ गया है तो सरसों खली, नीम खली का लिक्विड फर्टिलाइज़र दीजिए, आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। यह है टिकोमा। तो टिकोमा देखिए बहुत अच्छे से इस समय फ्लावरिंग कर रहा है और इसमें मैंने वर्मी कंपोस्ट दिया था और सीवीड का थोड़ा सा पाउडर आधा चम्मच और आधा चम्मच जो है सरसों खली और आधा चम्मच एनपीके, आधा चम्मच आधा चम्मच जो है एनपीके और एप्सम सॉल्ट आधा चम्मच, इन चारों को मिलाकर आप दीजिएगा, उसका रिजल्ट बहुत अच्छा मिलता है। तो इस तरह से मेरे गार्डन की अभी हालात हैं और कुछ प्लांट जो मेरे winter के थे वो फ्रेंड्स जो है बारिश की वजह से ख़राब हो गए, तो उनको मैंने हटा दिया है। बहुत सारे गमले मेरे जो खाली हो गए हैं उनमें मैं अब सोच रही हूँ कि मैं जो है प्लांट लेकर आऊँगी। और ये देखिए फिलोडेंड्रन की पत्ती कितनी खूबसूरत पत्ती है, बिल्कुल गोल्डन कलर की, और इसकी न्यू ग्रोथ भी आपको दिख रही होगी, न्यू ग्रोथ शुरू हो गई है। तो जैसे ये प्लांट थोड़ा बड़ा होगा ना तो मैं सोच रही हूँ कि इसे मैं सीमेंट का पॉट दूंगी और उसमें मॉस स्टिक लगाऊंगी जिसमें कि ये ट्रायल करेंगे तो काफ़ी खूबसूरत लगेंगे। और ये है देखिए थम, ये है सफलेरा का प्लांट, इसकी पत्ती देखिए बिल्कुल इसमें ग्रीन तो है ही नहीं और ये वाली जो है डबल कलर में है तो काफ़ी खूबसूरत लगती है। इस प्लांट को भी आप कटिंग से बहुत ही ईजिली लगा सकते हैं, इजी टू ग्रो प्लांट है, बहुत हार्डी प्लांट है, बस वाटरिंग का आपको ध्यान देना पड़ता है। महीने दो महीने तीन महीने में वर्मी कंपोस्ट एक मुट्ठी डाल दीजिए, बहुत सफिशियंट होता है। ये सारा प्लांट जो है मेरा सिंगोनियम का है और सिंगोनियम को कटिंग से आप किसी भी मौसम में आप लगा सकते हैं, बहुत ही आसानी से ये ग्रो हो जाती है।
हिबिस्कस के प्लांट में एक प्रॉब्लम और हो रही है फ्रेंड्स, जो काले कीड़े हैं ना वो कलियों में हो जा रहे हैं और मिली बग्स का अटैक बहुत ज़्यादा हो जा रहा है। तो उसको भी हमको ठीक करना है ताकि हमारा जो प्लांट है वो ज़्यादा से ज़्यादा फ्लावरिंग ले सके। अभी मैं यही कहूँगी कि winter प्लांट है या फिर जो भी प्लांट है, ये देखिए एस्टर का प्लांट है, इसमें इस तरह के फ्लावर्स आने लगे हैं। और ये हिबिस्कस पास से दिखा देती हूँ, इसको मैं हटा देती हूँ क्योंकि ये ख़राब हो गए हैं। तो यहाँ पर देखिए ये फ्लावरिंग हो रही है, कल का खिला हुआ है, इसको कट करके हटा देती हूँ। तो हिबिस्कस में तो काफ़ी अच्छी ब्लूमिंग हो रही है इस समय। पत्तियाँ कर्ल होने की समस्या यदि होती है तो उसमें फंगीसाइड का स्प्रे कीजिए, बहुत अच्छे से जो है आपका प्लांट चलने लगेगा। और देखिए ये भी हिबिस्कस बहुत ही प्यारा है और ये पिंक वाला, इस पिंक वाले में फ्रेंड्स जो है टोकरी लगी हुई है, लेकिन मैं इसे रेनी सीजन में हटा नहीं पाई। अब मैं इसको जो है फरवरी में रिपोर्ट करूँगी। कई प्लांट मेरे बहुत सारे ख़राब हो गए क्योंकि मैंने जैसे ही टोकरी हटाने की कोशिश की और टोकरी जो आती है बास्केट से आती है लगी हुई पूना से, उसको जब हम हटाते हैं और रिपोर्ट करते हैं तो कई बार प्लांट जो है बिल्कुल ख़राब हो जाता है। मेरा भी दो तीन प्लांट ऐसे ही ख़राब हो गया। बहुत ही सावधानियाँ बरतने के बाद भी मैंने रिपोर्टिंग किया था। यहाँ पर सारा देखिए इस तरह का मेरा गार्डन है। यहाँ पर गुलाब की जो अपडेट है वो बिल्कुल अच्छी नहीं है। एक यही प्लांट है जिसमें फ्लावरिंग हो रही है इस समय और बाकी प्लांट में तो नहीं हो रही है। और ये देखिए ये वाला जो है रेड कलर का ये भी हिबिस्कस है, इसमें भी बहुत अच्छी फ्लावरिंग चल रही है मेरे गार्डन में अभी। ये जो है रेनी सीजन में काफ़ी बिग साइज़ के फ्लावर आते हैं, इसमें अभी साइज़ जो है थोड़ा छोटा हो गया है।
नहीं बोल रही बेटा झूठ।
तो इनको जो है ज़्यादा जो फ्लावरिंग करते हैं जो प्लांट फ्रेंड्स, उनको कम से कम आप 20 से 25 दिनों में फर्टिलाइज़र ज़रूर दीजिए, तभी आपके प्लांट में फ्लावरिंग होगी।
मैं झूठ नहीं बोलती जजू। जदुरन को बोलेगा फिर मार देंगे।
क्योंकि अक्सर हम देखते हैं नर्सरी वालों के पास नर्सरी बहुत ज़्यादा फ्लावरिंग करता है प्लांट, लेकिन जब हम घर पर लाते हैं ना तो प्लांट थोड़े बहुत एक दो फ्लावर देने के बाद बस उसमें पत्तियाँ ही पत्तियाँ रह जाती है। तो उसका रीज़न यही है कि नर्सरी वाले समय समय पे टाइम टू टाइम जो है फर्टिलाइज़र देते हैं प्लांट को, इसलिए उनके प्लांट की ग्रोथ भी बहुत जल्दी बढ़ती है और प्लांट भी बहुत जल्दी फ्लावरिंग करता है। तो इस तरह के यदि आपका प्लांट हो रहा है तो आप भी कम से कम 20 से 25 दिनों में एक मुट्ठी वर्मी कंपोस्ट ज़रूर इस्तेमाल करिए। मैं अपने गार्डन में फ्रेंड्स वर्मी कंपोस्ट का ज़्यादा इस्तेमाल करती हूँ और ये प्लांट मेरा देखिए वर्मी कंपोस्ट का ही रिजल्ट है और आप देखिए टिकोमा में कितनी ज़्यादा फ्लावरिंग हुई है। बंचेज में फ्लावर आते हैं, टिकोमा भी बहुत ही आसानी से कोई भी मौसम में इसकी कटिंग लग जाती है। अब बहुत इजी टू ग्रो प्लांट है, बहुत ही आसानी से इसकी कटिंग आप लगा सकते हैं और अपने घर पर एक प्लांट से ढेरों प्लांट तैयार कर सकते हैं। तो चलिए मैं दिखाती हूँ कौन सा इंसेक्टिसाइड है जो आज मैं अप्लाई करूँगी।
अपने सारे प्लांट में। ख़ास तौर पे पिटूनिया में भी ब्लैक ब्लैक से कीड़े दिखने लगे हैं, उड़ने वाले कीड़े, और हिबिस्कस में भी, गुलदाउदी में भी बहुत सारे चिपचिपे कीड़े हो गए हैं। तो फ्रेंड्स, आपको देखिए इस तरह से जो पैकेट आता है, कौन सा पैकेट है वो भी मैं दिखाऊंगी आपको। और ये तो मैंने पहले से तैयार कर लिया था। और ये है जो जो मैं डाल रही हूँ दवाई, इसका वीडियो मैंने परसों शेयर किया था आप लोगों से कि कौन सा इंसेक्टिसाइड है। इमिडा क्लोरोप्लीट सेवन करके एक पाउडर है, पाउडर फॉर्म में मैं लेकर आई थी। और उसका इस तरह से एक बार यदि आप छिड़काव करते हैं तो सारे जितने भी कीड़े हैं वो ख़त्म हो जाते हैं। मैं परसों लगभग तीन चार दिन पहले मैंने अप्लाई किया है, मेरा वीडियो देख सकते हैं आप जाकर, और उसका रिजल्ट मुझे काफ़ी अच्छा मिला है। तो आज शाम को भी मैं फिर से अप्लाई करूँगी कुछ और भी प्लांट जो मेरे बच गए थे, और कुछ प्लांट में अभी भी कीड़े मकोड़े और भी हो गए हैं, उनमें मैं आज अप्लाई करूँगी। तो आपको जो है सभी चीज़ों का ध्यान देना है। ये ये डिब्बा देखिए मैं दिखाती हूँ आपको, इमिडा क्लोरोप्लीट सेवेंटी परसेंट, देखिए इस तरह का ये डिब्बा आता है और इसमें पांच पैकेट होता है फ्रेंड्स, इस तरह के पैकेट होते हैं और इसके अंदर पिंक कलर का पाउडर होता है। आज भी मैं आप लोग को दिखा देती हूँ। और पिंक कलर के पाउडर होते हैं, एक पैकेट आपको बीस रुपये का पड़ता है। यदि आप सिंगल भी लेना चाहें ना तो बीस रुपये देगा आपको, लेकिन यदि आप पूरा डिब्बा लेते हैं तो अस्सी रुपये पड़ता है और सिंगल में हंड्रेड रुपीज़ हो जाएगा। तो इसको पाँच लीटर का केन है मेरा, पाँच लीटर का केन में आपको एक पैकेट घोलना है। और यदि कुछ प्लांट यदि आपकी जो पत्ती मड़ोर की समस्या होगी तो आप इसमें एक चम्मच फंगिसाइड पाउडर भी मिला सकते हैं और सारे प्लांट को अप्लाई कर सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह के पिंक कलर के डार्क रानी कलर है इसका कलर जो है पाउडर का, और इसको पाँच लीटर के डिब्बे में मिक्स करके, पानी में मिक्स करके, पाँच लीटर पानी में मिक्स करके डालना है। और एक चम्मच फंगिसाइड पाउडर भी आप चाहे तो इस्तेमाल कर सकते हैं इसमें, तो मैं तो नहीं कर रही हूँ। अभी दो तीन दिन पहले मैंने फंगिसाइड का स्प्रे सारे प्लांट को किया है जिसमें प्रॉब्लम थी। तो इंसेक्टिसाइड अभी इस समय जो है winter सीजन में भी बहुत सारे हो जाते हैं, तो आपको इस बात का ध्यान देना है और अपने सारे प्लांट में अप्लाई करना है, जिससे कि कीड़े मकोड़े का प्रकोप ना हो और हमारा प्लांट जो है ख़राब ना हो। ये है डहेलिया की कटिंग, बहुत अच्छे से ग्रो हो गई है। और ये ये मैंने पिंचिंग किया था डहेलिया का प्लांट, तो इसको मैंने इसी में लगा दिया था, जो बहुत अच्छे से चल गई है मेरी कटिंग। और यहाँ सारे फ्लावर्स जो है देखिए, यहाँ पर बोगनविलिया को मैंने हटा दिया है, यहाँ लेकर आ गई हूँ मैं। और ये मेरा चंपा का प्लांट है जो बहुत अच्छे से फ्लावरिंग कर रहा है इस समय। तो प्लांट की ग्रोथ मैंने दिखा दी है और अभी ऐसा तो कुछ है नहीं गार्डन में, जितने फ्लावर्स खिले हैं सब मैंने दिखाए हैं। winter का जब प्लांट खिलेगा फ्रेंड्स तभी गार्डन बहुत ही खूबसूरत और भी लगने लगेगा। यह है एक्जोरा, एक्जोरा में भी बहुत अच्छी फ्लावरिंग हो रही है। और यहाँ चलिए दिखाती हूँ आपको मंडेवेलिया। मंडेवेलिया के लिए मैं कुछ ऐसा जुगाड़ नहीं कर पा रही हूँ जिससे कि मंडेवेलिया दूर से ही दिखे, लेकिन सोच रही हूँ कुछ न कुछ ज़रूर करूँगी। तो मैं आ गई हूँ अपने टेरिस के दूसरे साइड जहाँ पर मैंने बुद्धा जी को स्थापित किया है और यहाँ का लुक कुछ इस तरह से दिखता है देखिए।
यहाँ मैंने कुछ चेंजिंग नहीं किए हैं, बस यहाँ पर सारे प्लांट जैसे थे वैसे ही हैं। और जो भी मैं कटिंग वगैरह लगाती हूँ उस प्लांट को मैं यहीं पर रख देती हूँ। तो अभी इस तरह के मेरा गार्डन जो है इस तरह से चल रहा है और मेरे गार्डन के प्लांट। तो आशा करती हूँ फ्रेंड्स आज का वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। तो फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.
रुकना रुकना रुकना।